ओके, सो यहाँ पे हम बात करेंगे मैप माई इंडिया की, ठीक है। आ, एक इंट्रोडक्शन है जस्ट कि आप कैसे अपने एप्लीकेशन में मैप माई इंडिया का यूज़ कर सकते हो। तो उसकी ज़रूरत क्या है, तो मान लीजिए आप कोई ऐसा एप्लीकेशन बनाते हो, ओला कैब्स डॉट कॉम मैंने ओपन किया है, तो फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे अपना एक एड्रेस यहाँ पे सर्च करना है, तो करंट लोकेशन मैंने डाला हुआ, अब मुझे यहाँ पे सर्च करना है, मान लीजिए कि मुझे जबलपुर से भोपाल जाना है, तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ जबलपुर, तो देखो यहाँ पे सजेशंस आते हैं मेरे पास, ठीक है। तो मैं इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, तो अगर आप जाते हो गूगल एपीआई के साथ तो वो फ्री नहीं है, पहली चीज़ तो ये। तो आप अगर कुछ फ्री रिसोर्स देखना चाहते हो लर्निंग के लिए या फिर कुछ इंप्लीमेंटेशन करना चाहते हो, है ना, तो उस केस में आप मैप माई इंडिया का यूज़ कर सकते हो, जो कि यूज़ करने में बहुत आसान है, ठीक है, बहुत ज़्यादा आसान है। तो उसके साथ स्टार्ट कैसे करना है जस्ट मैं आपको वही बताऊंगा। यहाँ पे मैं कोई angular एप्लीकेशन या रिएक्ट एप्लीकेशन की बात नहीं करूंगा, मैं सिंपली यहाँ पे पोस्टमैन के थ्रू रिक्वेस्ट कैसे सेंड करना है मैप माई इंडिया को, कैसे ऑथेंटिकेशन करना है, कैसे ये इस तरह से आपको रिजल्ट मिलेगा, तो वो बस मैं आपको बताऊंगा। बाकी अगर आप रिएक्ट angular जानते हो तो उसको उसमें कैसे यूज़ करना है वो आपको पता चल जाएगा। जस्ट एक क्विक स्टार्ट होगा कि कैसे आप उसके साथ यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। तो चलते हैं मैप माई इंडिया की वेबसाइट में। सबसे पहले तो मैप माई इंडिया, ओके, तो यहाँ पे आएंगे, ये इंडिया का मैप है, तो जैसा कि नाम है वैसा ही इसका काम होगा। तो सिर्फ इंडिया का यहाँ पे लोकेशंस आपको मिलेंगी, उसके बाहर की नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में जाना है, then map A P Is and S D K, तो जो भी मैप से रिलेटेड एपीआई है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इसके बाद आपको करना है स्टार्ट माय फ्री ट्रायल पे, और फ्री है, ठीक है, तो ट्रायल है लेकिन बहुत सारा डेटा है इसमें, हज़ार दस हज़ार रिक्वेस्ट है मंथली, तो काफ़ी बहुत कुछ है इसमें, तो इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट माय फ्री ट्रायल पे जाएंगे, तो ये पेज आया यहाँ पे, ओके, हाँ, तो मैं पहले से लॉग्ड इन हूँ इसलिए यहाँ पर यही पेज बार बार आ रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लॉग इन कर लेना है, और लॉग इन करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, फिर आपको जाना है map my India slash A P I slash dashboard में। तो ये रहा यू आर एल, मैं ये जो यू आर एल्स हैं ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके उसको देख सकते हो। तो dashboard में आप इस तरह से पहुँच जाओगे, ठीक है। जब आप dashboard पे पहुँचोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट, तो इन दोनों को हमको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इन दोनों की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो उसको आपको संभाल के रखना है, ओके। तो अभी आपको ये ब्लर दिख रही है क्योंकि ये आईडी सीक्रेट आप चेंज नहीं कर सकते हो, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ब्लर कर दिया। आपके अपनी होंगी जो कि यहाँ पे जनरेट हो जाएंगी। अब आपको क्या करना है यहाँ पे, इसके बाद आपको जाना है, आ, यहाँ पे आपको सर्च करना है map my India auth auth zero, okay, ये आपको सर्च करना है। तो आप यहाँ से भी जा सकते हो, यहाँ पे जो हेडर है यहाँ से भी आप नेविगेट कर सकते हो, बट डायरेक्टली सर्च करोगे तो तुरंत आप वहाँ पहुँच जाओगे। तो सेकंड जो लिंक मिलेगा ऑथेंटिकेशन एपीआई, इस पर आपको जाना है। तो यहाँ से ऑथेंटिकेशन करना है। क्यों ऑथेंटिकेशन करना है, तो देखो यहाँ पे GeoCoding Api है। अगर मैं इसको न्यू टैब पे ओपन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे एक एपीआई मिलेगा, ये एक यूआरएल है। इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ, पोस्टमैन पे आता हूँ, यहाँ पे मैंने एक न्यू रिक्वेस्ट क्रिएट किया, यूआरएल में मैंने उसको यहाँ पे पेस्ट किया, तो यहाँ पे देखो मेथड क्या है, गेट। तो मुझे इस पर गेट रिक्वेस्ट सेंड करना है, तो गेट रिक्वेस्ट हो गया। यहाँ पे मुझे पास करना है एड्रेस, तो रिक्वेस्ट पैरामीटर में देखो क्या है, एड्रेस है।
तो यहाँ पे मैं एक एड्रेस पास करूँगा जो आप सर्च करना चाहते हो। जैसे मैंने ओला पे लिखा था जबलपुर, तो वो जबलपुर से रिलेटेड रिजल्ट आए। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एड्रेस, तो यहाँ पे मुझे लिखना है J A B A L P. तो जस्ट मैंने थोड़ा सा लिखा, मुझे सजेशन मिलने चाहिए, मैंने सेंड किया तो यहाँ पर आएगा अनऑथराइज्ड, ठीक है, अनऑथराइज आया। तो अनऑथराइज्ड है मतलब इसलिए हमको यहाँ पे एक ऑथेंटिकेशन टोकन चाहिए, तो वही हम जनरेट करने के लिए यहाँ पे ओ ऑथ का यूज़ करेंगे, ओ Auth API. तो इस API की हेल्प से हमें यहाँ पे जनरेट हो जाएगा एक टोकन, और वो टोकन हम सेंड करेंगे API को, तो वहाँ से हमको रिस्पॉन्स में रिजल्ट मिल जाएगा। तो ये हो गया हमारा URL, इसमें हमें पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करनी है। तो चलते हैं, आ, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे। यहाँ पे मैंने कहा न्यू टैब, यहाँ पे मैंने कॉपी करके इसको पेस्ट कर दिया, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करनी है, सेंड किया रिक्वेस्ट। यहाँ पर देखो क्या आया, अनऑथराइज, फिर से आया अनऑथराइज। क्यों? क्योंकि इसको यहाँ पे डेटा चाहिए, ऑथेंटिकेशन कर रहा है तो कुछ ना कुछ डेटा हमको यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो वो कौन सा डेटा है, तो वापस चलते हैं। यहाँ पे देखो ये X W W W dot form U R L encoded के फॉर्म में हमको ये तीन चीज़ें देनी है। कौन कौन सी तीन चीज़ें? Granted type, client ID और क्लाइंट सीक्रेट, ठीक है। तो ग्रांटेड टाइप को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, उसका जो वैल्यू वो क्रेडेंशियल्स है, क्लाइंट क्रेडेंशियल्स, ओके। तो ये आ गया। यहाँ पे मुझे पैरामीटर्स हैं, तो ये है क्वेरी परम, इसमें मुझे एक की ऐड करना है, इसका वैल्यू क्या है, इसका वैल्यू हो जाएगा क्लाइंट क्रेडेंशियल्स, तो उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, तो ये हो गया क्लाइंट क्रेडेंशियल्स। सेकेंड वैल्यू क्या है, क्लाइंट आईडी है, इसको मैंने कॉपी किया, पेस्ट कर दिया। Now client secret copy किया, की में हमने इसको पेस्ट कर दिया। इसके बाद इसका वैल्यू कहाँ से मिलेगा, ये आपको मिलेगा आपके dashboard से। तो यहाँ पर आओ, इस क्लाइंट आईडी को कॉपी करो यहाँ से, ये मैंने इसको किया कॉपी, क्लाइंट आईडी का वैल्यू यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। Now client secret है, इसको भी यहाँ से हम कॉपी करेंगे एंड then client secret को भी यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। अब मैं इस पर कहूँगा सेंड, तो इससे मुझे मिलेगा एक टोकन। ये टोकन मिला, टोकन टाइप है बैरियर। तो ये जो टोकन है इसको मैं कॉपी करूँगा। अब हम जाएंगे MapMyIndia की ये जो एड्रेस वाली API है, यहाँ पे आने के बाद हमको टोकन ऐड करना, तो ऑथराइजेशन में आएंगे, यहाँ से आपको बैरियर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको टोकन को पेस्ट कर देना है। नाउ आप यहाँ पे सेंड करोगे तो जबलपुर से रिलेटेड जो भी एड्रेसेस हैं उसका यहाँ पे सर्च रिजल्ट मिलेगा। अब लेकिन यहाँ पे मुझे एक ही ऑब्जेक्ट मिला है, तो अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट आप चाहते हो तो यहाँ पे आप लिखोगे एंड करके, एंड में मतलब एक और पैरामीटर ऐड कर रहा हूँ। दूसरा पैरामीटर क्या है, दूसरा पैरामीटर है item count is equal to, हमने यहाँ पे कर दिया फॉर एग्जांपल हमें टेन रिकॉर्ड चाहिए तो टेन सेंड किया, तो जो भी रिकॉर्ड जो कि जबलपुर से स्टार्ट होता है उससे रिलेटेड सारे एड्रेसेस यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पर कितने एड्रेस आए, हो सकता है आपने दस लेके पर चार ही हैं तो वो चार ही आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पे आइटम काउंट को चेंज करके कितना रिकॉर्ड चाहते हो वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया रिक्वेस्ट सेंड करके पोस्टमैन से कि आप कैसे इसका यूज़ करते हो। अब फॉर एग्जांपल आप angular यूज़ कर रहे हो या फिर आप रिएक्ट यूज़ कर रहे हो, तो एक angular का एग्जांपल लेते हैं।
फॉर एग्जांपल अगर आपने एक angular यहाँ पे यूज़ किया, ठीक है, तो आप यूज़ कर रहे हो यहाँ पे angular एपीआई का, तो उस angular में आपको क्या करना पड़ेगा, आप एक रिक्वेस्ट सेंड करोगे स्टार्टिंग में, जब आपका एप्लीकेशन स्टार्ट होगा तो उस जो भी कंपोनेंट आप लोड कर रहे हो मान लीजिए, तो वहाँ पे आपको सबसे पहले ऑथेंटिकेशन करना है। तो ऑथेंटिकेशन के लिए इस यूआरएल पे आप रिक्वेस्ट सेंड कर लो, जो भी टोकन मिला आप उसको लोकली स्टोर कर लो, लोकल स्टोरेज में या फिर इनक्रिप्ट करके कहीं भी सेव कर सकते हो। इसके बाद अब आप जब आपने कोई टेक्स्ट फील्ड बनाया, मान लीजिए ओला कैब में आते हैं, यहाँ पे आपने इस तरह से यूआई बनाया, तो आपने जो टोकन है वो तो लोकल स्टोरेज में सेव हो गया। तो अब आप क्या करोगे, जब आप टाइप करोगे जबलपुर, तो ये जो जबलपुर है आप फॉर्म में टाइप करते करते उसको रीड करोगे। अब रीड करने के बाद आपको क्या करना है, वो जो टोकन है उसको उठाना है और जो भी यूआरएल MapMyIndia ने दिया हुआ है वो यूआरएल है यहाँ पे, आ, ये रहा गेट यूआरएल, तो इस यूआरएल पे आप सेंड करोगे एक और रिक्वेस्ट अपने angular एप्लीकेशन से, तो आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा, सिंपल है। और जब ये रिजल्ट मिल जाएगा तो जो भी रिजल्ट मिला है उसको आप इस फॉर्मेट में यहाँ पे सजेशंस में अपडेट कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर ये अपडेट हो रहा है, ठीक है। तो ये इतना ही आसान है। अब मान लीजिए अगर आप इसमें से किसी आइटम में क्लिक करते हो और उसको आप अपने सर्वर में सेंड करना चाहते हो, फॉर एग्जाम्पल मैंने इस पर क्लिक किया, तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे अपने angular एप्लीकेशन में, तो आप बैकग्राउंड में अपने सर्वर को एक रिक्वेस्ट सेंड करोगे कि ये जो डेटा है वो आपके सर्वर में सेव हो जाना चाहिए। बस इतना ही आसान है, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि कैसे हम इसका यूज़ करते हैं यहाँ पे, ठीक है। बहुत सिंपल है। अगर कोई डाउट है या कोई भी आ, प्रश्न है, या फिर आप चाहते हो रिएक्ट में या फिर angular में या फिर किसी और टेक्नोलॉजी में हम इस एपीआई का MapMyIndia का यूज़ करें, तो कमेंट करके बताओ मुझे कि हम इसका यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। ओके, फिर देखेंगे आगे और वीडियो लेके आएंगे। ओके, तो चलते हैं फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.